नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। दोस्तों, हमारे आज के चैप्टर का टाइटल है Landscape of the soul. दोस्तों, ये चैप्टर नेथली ट्रुवरॉय ने लिखा है। इस चैप्टर में उन्होंने दो बिल्कुल अलग अलग आर्ट फॉर्म्स के बीच में डिफरेंस दिखाया है, Chinese art and European art. ये डिफरेंस उन्होंने दो स्टोरीज के थ्रू समझाया है। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। पहली स्टोरी चाइनीज़ आर्ट से जुड़ी हुई है। एक पेंटर जिनका नाम वू दाउजी था, जो एट सेंचुरी यानी आठवीं सदी के महान पेंटर थे, उनको उस टाइम के एम्परर जुआन जोंग ने अपने महल की दीवार के लिए एक लैंडस्केप पेंट करने के लिए बोला। कौन जानता था कि ये वू दाउजी की आखिरी पेंटिंग होगी। पेंटर वू दाउजी ने अपना मेन आर्टवर्क स्क्रीन के पीछे छुपा दिया था ताकि सिर्फ एम्परर ही उसे देख सके। जब एम्परर ने पेंटिंग देखी तो उसने पेंटिंग में कई चीज़ों की तारीफ़ की, जैसे forest, high mountains, waterfalls, floating clouds, hilly path पर चलते हुए लोग और हवा में उड़ती हुई बर्ड्स। फिर पेंटर ने उन्हें पेंटिंग में दिख रहे एक माउंटेन के ठीक नीचे बनी एक गुफा की तरफ देखने के लिए कहा और कहा कि यहाँ एक जीवित आत्मा रहती है। और फिर पेंटर ने ताली बजाई। जैसे ही उसने क्लैप किया, पेंटिंग में दिख रही गुफा का दरवाज़ा अचानक से खुल गया और उसने बोला कि आइए किंग, मैं आपको गुफा के अंदर की खूबसूरती दिखाता हूँ। जैसे ही पेंटर केव के अंदर गया, वैसे ही पीछे से केव का दरवाज़ा बंद हो गया। किंग उस केव में नहीं जा सका। ये देखकर किंग बहुत हैरान हुआ और अचानक से पेंटिंग दीवार से गायब हो गई और फिर वो पेंटर कभी किसी को दिखाई नहीं दिया। आगे इस चैप्टर में हमें ये पता चलता है कि इस तरह की स्टोरीज़ चाइना की क्लासिकल एजुकेशन में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल निभाती थी। चाइना के महान फिलोसोफर कन्फ्यूशियस एंड वांगजी की बुक्स में इस तरह की अनेक स्टोरीज मिल जाएंगी। ये बुक्स गुरु को अपने शिष्य को राइट डायरेक्शन में गाइड करने में मदद करती हैं। इन स्टोरीज़ को आत्मा का खुलासा करने के लिए कंसिडर किया जाता था, जैसे कि आर्ट का खुलासा किया जाता था। इसी कंटेक्स्ट में एक और फेमस स्टोरी है जिसमें बताया गया था कि एक फेमस पेंटर ने अपनी पेंटिंग में ड्रैगन की आई को पेंट नहीं किया क्योंकि उसे डर था कि कहीं आई बनाने के बाद ड्रैगन पेंटिंग में से उड़ ना जाए। ये उन सब कहानियों में से एक है जो वेस्टर्न यूरोप के एरिया से निकली हुई हैं। फिफ्टीन सेंचुरी बेल्जियम के एक शहर आंटवर्प के अंदर एक लोहार जिसका नाम क्विंटिन मेट्सिस था, उसे एक पेंटर की बेटी के साथ प्यार हो गया। लेकिन क्योंकि वो पेंटर इस रिलेशनशिप को एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे, क्योंकि वो एक लोहार था, इसीलिए वो लोहार उस पेंटर के स्टूडियो में चुपके से चला गया और उसकी बनाई हुई बिल्कुल लेटेस्ट पेंटिंग पर एक मक्खी बना दी। उसकी बनाई हुई मक्खी इतनी रियल थी कि पेंटर ने उसे हिट करने की कोशिश की, इससे पहले कि उसे पता चलता कि वो सिर्फ एक पेंटिंग है। उसकी बनाई हुई इस पेंटिंग से उसे उस स्टूडियो में ट्रेनिंग की जगह मिल गई। बाद में उसकी शादी पेंटर की बेटी से हो गई और वह उस सदी का सबसे महान पेंटर बना।
दोस्तों, ऊपर की ये दोनों स्टोरीज दो अलग अलग रीजन से निकली आर्ट की तस्वीरें दिखाती हैं। यूरोपियन पेंटिंग्स में आर्ट बिल्कुल परफेक्ट और एक इल्यूजन की तरह दिखती हैं, जो किसी चीज़ की तरह दिखाई देती हैं। और वहीं अगर हम एशियन आर्ट की बात करें तो यहाँ इनर लाइफ और स्पिरिट यानी जीवन और आत्मा का सार दिखाई देता है। जैसे चाइनीज़ स्टोरी में हमने देखा कि आर्टिस्ट ने किंग को अपनी पेंटिंग से ये समझाने की कोशिश की कि वो अपनी टेरिटरी पर रूल कर रहा है, लेकिन उसे दुनिया के असली रहस्यों के अंदर जाने का रास्ता नहीं पता। किंग ने पेंटिंग के आउटर अपीयरेंस पर ज़्यादा फोकस किया। आर्टिस्ट का काम काफ़ी मिस्टीरियस था और यहाँ एक वर्ड आता है दाओ, जिसका मतलब होता है ऐसी चीज़ जिसके दो रास्ते हैं। यानी आर्टिस्ट के केव में जाने से वो पेंटिंग अचानक से गायब हो गई थी। इससे आर्टिस्ट का मोटिव फुलफिल हो जाता है कि कुछ काम ऐसा भी है जो मटेरियल अपीयरेंस के बियॉन्ड है। एक classical Chinese landscape actual meaning को दोबारा दिखाने के लिए नहीं होता, जैसे यूरोपियन पेंटिंग्स में होता है, जहाँ पर यूरोपियन पेंटर अपने स्पेक्टेटर से ये चाहता है कि वो उसकी आँखों से पेंटिंग को देखे, यानी वो जो दिखाना चाहता है वो स्पेक्टेटर देखे, वो भी एक स्पेसिफिक एंगल से। लेकिन चाइनीज़ पेंटर का सिंगल व्यू पॉइंट नहीं होता, उसका लैंडस्केप रियल नहीं होता। आप चाहें तो कहीं से भी उसकी पेंटिंग में एंटर कर सकते हैं और फिर आर्टिस्ट आपकी आइज़ के लिए ऊपर और नीचे ट्रैवल करने के लिए एक रास्ता बनाता है और फिर आप आराम से उसी रास्ते से वापस भी आ सकते हैं। चाइना में इस तरह से पेंटिंग देखना काफ़ी इंजॉयबल है। इसमें एक हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल एक तरीके की आर्टिस्टिक फॉर्म होती है। हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल पेंटिंग की एक फॉर्म है जहाँ पेंटिंग का हर एक सेक्शन रोल करके खोला जाता है नीचे से ऊपर। इससे एक डायमेंशन क्रिएट होती है जो दूसरी किसी आर्ट में देखने को नहीं मिलती। इसमें व्यूअर की दोनों physical as well as mental level पर पार्टिसिपेशन चाहिए होता है। चाइनीज़ पेंटर चाहता है कि आप उसके माइंड में एंटर हो और उसके थॉट से पेंटिंग देखो। चाइनीज़ पेंटर द्वारा क्रिएटेड लैंडस्केप स्पिरिचुअल, इनर और एक खुले स्पेस की तरह होता है। चाइनीज़ आर्ट के इस कंसेप्ट को शैनशुई के रूप में भी एक्सप्रेस किया जाता है। शैनशुई का मतलब है माउंटेन वाटर। इसे लैंडस्केप को रिप्रेजेंट करने के लिए भी यूज़ किया जाता है। लैंडस्केप में जो माउंटेन दिखता है वो यांग है, यानी सीधा ऊपर हेवन की तरफ, स्टेबल, वार्म एंड सन के अंदर ड्राई, और दूसरा वाटर यानी यिन, जो एक फेमिनी यानी वुमेन को रिप्रेजेंट करता है और पूरे यूनिवर्स की एनर्जी को भी। यांग एक्टिव और मस्कुलिन है और यिन अपोजिव है, यानी शांत एंड फेमिनी। इसके अलावा थर्ड एलिमेंट भी है जिसे मिडल वॉइड कहते हैं, यानी खाली स्पेस, जो वाइट है, जिसे पेंट नहीं किया गया। यही हेवन और अर्थ के बीच की जगह है। ये वो ट्यूब या चैनल है जहाँ यूनिवर्स के दोनों पोल्स का कम्युनिकेशन होता है। इंसान की प्रेजेंस यहाँ पर ज़रूरी है। यही वो मिडल वॉइड है जहाँ पर ह्यूमन का एक इंपॉर्टेंट रोल है, उसे एक इंपॉर्टेंट रोल मिलता है।
फाइनली दोस्तों, हमें आउटसाइडर आर्ट के बारे में भी पता चलता है, जो इस चैप्टर में हमें बताया गया है, जिसके बारे में बृंदा सूरी बताती हैं। दोस्तों, आउटसाइडर आर्ट ऐसी आर्ट जो कि अनट्रेन्ड आर्टिस्ट द्वारा तैयार की जाती है, जैसे कोई बच्चा हो सकता है या फिर कोई ऐसा इंसान जिसके पास फॉर्मल एजुकेशन नहीं है। ये उन लोगों द्वारा बनाई गई आर्ट है जो प्रोफेशनल्स नहीं होते, लेकिन अपने अंदर की गहराई और समझ के साथ एक आर्ट क्रिएट करते हैं, जो कि क्लासिकल या फैशनेबल आर्ट जैसी नहीं होती, वो बिल्कुल अलग होती है। इसके अलावा पोएट आर्ट ब्रूट और रॉ आर्ट के बारे में बताती है। नेक चंद, जो कि 80 उम्र के एक पुराने क्रिएटर हैं और अपने फेमस रॉक गार्डन जो कि चंडीगढ़ में है उसके डायरेक्टर भी हैं, उन्होंने हर वो चीज़, चाहे वो कूड़ा हो, कबाड़ हो, हर चीज़ से उन्होंने अपने इस गार्डन को सजाया है और उनकी सबसे फेमस क्रिएशंस है वुमन बाय द वाटरफॉल। तो दोस्तों, इस चैप्टर का कंक्लूजन यही है कि आर्ट एक इन्फानाइट फॉर्म है जिसकी हिस्ट्री बहुत ही रिच है और वो किसी एक सर्टन बॉक्स या लेबल में फिट नहीं हो सकती, क्योंकि आर्ट की अपनी एक लाइफ है। यानी दोस्तों, अगर हम मोटा-मोटा बोलें तो ये चैप्टर हमें यही समझाना चाहता है कि इमेजिनेशन की इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा है और कैसे पेंटर्स के अपने डिफरेंट परसेप्शंस हो सकते हैं। आर्ट फॉर्म ज़रूरी नहीं कि एक सिंगल परसेप्शन से देखी जाए, ऐसे बहुत सारे तरीके हो सकते हैं जिससे आप एक सिंगल पेंटिंग को इमेजिन कर सकते हैं। और यही हर पेंटर चाहता भी है कि उनके स्पेक्टेटर सिर्फ आउटर अपीयरेंस को ना देखें, बल्कि अंदर से, अपनी अंदर की आंखों से कि पेंटर एग्जैक्टली क्या दिखाना चाहता है या उसने इस पेंट को या इस आर्ट को कैसे क्रिएट किया है वो देखें। तो दोस्तों, यहाँ पर हमारे इस चैप्टर का explanation ख़त्म हो जाता है। उम्मीद है दोस्तों आपको इस वीडियो का explanation समझ में आ गया होगा। आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए Khel Khel Me Gyan. Okay, thank you.